आज हम portable fan cooler product का troubleshooting वीडियो देखने वाले है इसे कैसे use किया जाता है जब यह work नहीं करता है तो इसमें कैसे troubleshooting करना है यह point आज हम देखेंगे इसे हम दो तरह से use कर सकते है एक तो इसके साथ में जो power cable मिलती है उसे यहाँ पे पीछे power cable वाले plug में plug-in करके और दूसरा तो यहाँ पे जो भी तीन डबल बैटरी जालके हम इसे use कर सकते है तो हम तो recommend यही करेंगे कि इसे power cable mode पे use करें विकॉज अगर आप batteries इसमें डालने जाते हो तो batteries अगर मानलो discharge है या फिर बहुत दिनों से use नहीं की हुए dead batteries है तो fan work नहीं होगा तो आप इसे power cable mode पे ही use करें इसमें यहाँ पे जो नीचे साइड में जो यह जो ट्रे दिया है इसे ऐसे open करें बाहर खीचे इसे open करें इसमें आपको यह power cable मिलती है कि इस power cable को अब इस तरह से open करके आपके घर पे जो भी adapter होगा mobile का उसमें plug-in करें इस तरह से और फिर आप यहाँ पर इसे इसे connect कर सकते हैं यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारा fan work हो रहा है fan rotate हो रहा है और अगर आपको बैटरीज डालके इसे अगर यूज़ करना है तो इस case में आप इसे open कर सकते हैं पीचे से ध्यान रहे कि जबी भी आप battery mode पे इसे use करते हो तो तीन डबल न्यू फ्रेश वैटरीज ही यूज़ करें कोई भी यूज़ड प्लॉप के बैटरीज इसमें या फिर रिमोट के बैटरीज या फिर टॉइस के बैटरीज इसमें यूज़ ना करें अगर यह डिश चार्ज होते हैं तो फैन रोटेट नहीं होगा या पर हम देख सकते हैं बैटरी मोट पे भी अपना पंका चलता है तो अगर आपका फैन अगर power cable mode पे work नहीं हो रहा है तो ensure करे के आपने switch on करके रखा है कभी कब अगर मानलो switch off है तो यह on नहीं होगा तो switch को on करें यहाँ पे अगर फिर भी on ने हो रहा है तो देखे अड़ेप्टर में power cable ठीक से लगी है या नहीं तो इन सब चीजों का ध्यान रखें और यह जो fan है इसमें अगर आपको air flow के अगर दिक्कत आ रही है मानलो अगर हवा कम लग रही है यह अगर आपका problem है तो य यह fan एक फीट के दूरी से ही आप यूज कर सकते हो मानलो यहाँ पर आपने fan रखाया और यहाँ पर अगर आप study कर रहे हो या फिर कोई भी activity कर रहे हो बैठे बैठे तो इस तरह से आप मानलो दुकान के counter पर या फिर office में फिर घर पर study table पर आप इसे यूज कर सकते हो इसे ज्यादा लंबा रखे यूज ना करें इसके वज़े से इसका यह छोटा fan है यह portable है इसके airflow पर उतना limited ही है तो नजदिक से ही इसे यूज करें थैंक यू